यहाँ पे हमें इसे Factorise करना है। 27 होता है मेरा थ्री का क्यूब, तो इसे थ्री का क्यूब लिखते हैं। 125 होता है फाइव का क्यूब, तो 125 ए क्यूब हो जाएगा फाइव ए का होल क्यूब, ऐसे। अब यहाँ इन दोनों में से मैं नोटिस करूँ, एक तो मेरा ए कॉमन है तो मैं ए कॉमन निकालता हूँ, और मेरा 45 कॉमन आएगा क्योंकि 45 थ्री ज़ा वन थर्टी फाइव होता है, 45 फाइव ज़ा टू ट्वेंटी फाइव होता है। तो यहाँ से बचेगा थ्री, यहाँ से बचेगा एक तो फाइव और एक ए, तो फाइव ए। अब यहाँ फोर्टी फाइव ए को लिखता हूँ मैं थ्री इंटू ये वाला थ्री इंटू फाइव ए, कुछ ऐसे। अब ये मेरा सिमिलर है इस x माइनस वाई के होल क्यूब की राइट साइड की तरह, यानी इसकी तरह। एक्स क्यूब हो जाएगा मेरा थ्री क्यूब, वाई क्यूब हो जाएगा फाइव ए क्यूब, यहाँ थ्री इंटू एक्स वाई हो जाएगा three into three into five a और एक्स माइनस वाई ये हो जाएगा, यानी एक्स की वैल्यू होगी मेरी थ्री, वाई की वैल्यू होगी फाइव ए, तो इसकी वैल्यू आएगी एक्स माइनस वाई के होल क्यूब, यानी थ्री माइनस फाइव ए का होल क्यूब। अब यहाँ Factorise करना है तो मैं क्यूब अलग अलग कर देता हूँ, ये आएगा थ्री माइनस फाइव ए को तीन टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे।